Assalamu alaikum guys, this is Jawad Ahmed on the behalf of English Inn. I am a biology instructor and today I am gonna teach you about आज हम लोग देखते हैं एसेलुलर लाइफ के बारे में, जो कि हम लोग स्ट्रक्चर ऑफ वायरस करेंगे, MCAT का एक सिलेबस का टॉपिक है। अच्छा देखिए, स्ट्रक्चर की अगर हम लोग वायरस के स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो वायरस के स्ट्रक्चर नॉर्मली हमारे पास दो तरह के होते हैं। Number one is the outer inner structure, जिसे हम लोग कोर कहते हैं, एंड सेकंड वन हमारे पास आता है आउटर स्ट्रक्चर, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, कोट कहते हैं। अब हम इसे वन बाय वन स्टडी करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है कि इनर पार्ट को हम लोग कोर कहते हैं। अब कोर के अंदर क्या-क्या मौजूद होगा, जेनेटिक मटेरियल होगा। नाउ द जेनेटिक मटेरियल के लिए हम लोग एक और वर्ड भी यहाँ पर मेंशन करते हैं, which is means, which means genome. ठीक है, वायरस की एक खासियत होती है कि वायरस के पास जेनेटिक मटेरियल के अंदर एक वक्त में सिर्फ एक ही चीज़ होगी। एग्जाम्पल, जैसे अगर किसी वायरस के पास उसके जीनोम के अंदर डीएनए है तो उसके पास आरएनए नहीं होगा, और अगर किसी वायरस के पास आरएनए है तो उसके पास उसके जीनोम के अंदर डीएनए नहीं होगा। इसी तरह से वायरस के कोर के अंदर एंजाइम्स मौजूद होते हैं। भाई किस लिए एंजाइम मौजूद होते हैं? Now let's see four mode of action. Mode of actions के अंदर क्या-क्या चीज़ें आ जाएंगी। जैसे कोई एक एंजाइम है, अ, वो किस लिए काम करता है? Conversion of single strand RNA into double strand RNA. कि एक आरएनए है जो कि सिंगल स्ट्रैंड आरएनए है, उसे कन्वर्ट करना है किसके अंदर? डबल स्ट्रैंड आरएनए के अंदर। इसी तरह से हमारे पास जैसे हेपेटाइटिस बी के वायरस है और रेट्रो वायरस है, इनके पास एक एंजाइम होता है जिसका नाम है reverse transcriptase enzyme. What I mentioned here, कि आप देख सकते हैं reverse transcriptase enzyme. Reverse transcriptase enzymes क्या करता है कि जो सिंगल स्ट्रक्चर हमारे पास आरएनए का जो सिंगुलर स्ट्रक्चर होता है या फिर सिंगल स्ट्रैंड ऑफ आरएनए जो होता है उसे कन्वर्ट कर दिया जाता है किसके अंदर? डबल स्ट्रैंड ऑफ आरएनए के अंदर। एग्जाम्पल मैंने आपको पहले ही बता दिए, हेपेटाइटिस बी वायरस और रेट्रो वायरस। अच्छा, hepatitis B we all know pretty well. अच्छा, रेट्रो वायरस के बारे में मैं थोड़ा बता देता हूँ। वो वायरस जो कि एचआईवी करवा देते हैं, जिसे हम लोग ह्यूमन इम्यून वायरस कहते हैं, और इस एचआईवी की वजह से lots of patients faces the disease of AIDS. और एड्स हमारे पास एक्यूर इम्यून डेफिशिएंसी सिंड्रोम। अच्छा, थो-, छोटा सा एक क्लू हम लोग करते हैं। मैंने यहाँ पर एड्स को एक्यूर इम्यून डिजीज सिंड्रोम क्यों नहीं कहा, या फिर एक्यूर इम्यून डेफिशिएंसी डिजीज क्यों नहीं कहते हम लोग? हम लोग इसे सिंड्रोम ही क्यों कहते हैं? सिंड्रोम वो वर्ड होता है जो कि बहुत सारे डिजीज को मिलाकर कलेक्ट कर कर हम लोग एक नाम दे देते हैं। जैसे एड्स के अंदर आपको पता है कि ब्लड कैंसर हो सकता है, स्किन का कैंसर हो जाता है, और उसी के साथ साथ जो है वो उसे, अ, पाइल्स वगैरह या और भी डिजीज हो जाती है इन एड्स। अच्छा, नेक्स्ट चलते हैं हम लोग हमारे आउटर पार्ट ऑफ वायरस के पास। आउटर पार्ट की अगर हम लोग वायरस की बात करते हैं तो वायरस का आउटर पार्ट कहलाता है क्या? कोट।
कैप्सिड, अब कोट के पास क्या होता है? कैप्सिड होता है और एनवेलप होता है। जितने भी हमारे पास आउटर पार्ट है वो जो कैप्सिड बना हुआ होता है वो स्पेशल टाइप्स ऑफ प्रोटीन्स का बना हुआ होता है और उस स्पेशल टाइप ऑफ प्रोटीन्स को हम लोग कहते हैं कैप्सोमर्स प्रोटीन्स। अब देखिए स्पेसिफिक वायरस के पास स्पेसिफिक कैप्सोमर्स होते हैं। याद रखें MCAT का सवाल आता है हमारे पास कि एक वायरस है जिसके पास कैप्सोमर है 162, तो आपको याद होना चाहिए वो वायरस जिसके पास 162 कैप्सोमर्स है उन्हें हम लोग हर्प्स वायरस कहते हैं। इसी तरह, इसी तरह से दूसरा एमसीक्यूज मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है कि ऐसे वायरस जिसके पास 252 कैप्सोमर्स होते हैं उन वायरस को हम लोग क्या कहते हैं? उन वायरस को हम लोग कहते हैं ऐसे वायरसेस को एडिनो वायरस। और एडिनो वायरस क्या करवाते हैं? एडिनो वायरस कॉज कॉमन कोल्ड। ठीक है, अब सिमिलरली हमारे पास कैप्सोमर्स जो होते हैं वो अरेंज्ड हुए हुए होते हैं। अगर कोई भी कैप्सोमर अरेंज्ड हुआ हुआ है होलो कॉइल फॉर्म के अंदर तो वो कैप्सोमर की शक्ल किस तरह से हो जाएगी? रॉड शेप। किस तरह से? रॉड शेप। और इस पूरी शेप को फिर हम लोग सिंपली क्या कह रहे होंगे? हेलिकल। और हेलिकल हम सबको पता है कि जब हम लोग बात करते हैं, अ, डीएनए की, उसके अंदर भी हमारे पास हेलिक्स और हेलिकल स्ट्रक्चर बन रहा होता है। अच्छा, यहाँ पर एक चीज नोट करिएगा कि कुछ इन वायरसेस ऐसे होते हैं जिनके पास एडिशनल लिपोप्रोटीन्स की कवरिंग होती है और उसे हम लोग क्या बोलते हैं? एनवेलप। एंड इसी की बिहाफ पर भी हम लोग डिवीजन कर सकते हैं कि हमारे पास कुछ वायरस होते हैं जिन्हें हम लोग एनवेलप वायरस कहते हैं और कुछ वायरस हमारे पास नॉन एनवेलप वायरस भी कहते हैं। बायोलॉजी की सबसे बड़ी खूबसूरती ये होती है कि आप उसके अंदर रट्टा लगाने से बेहतर है कि आप उसकी वर्ड्स की मीनिंग समझ लें, आपको बायोलॉजी इजीली क्लियर हो सकती है। जैसे मैं अभी बताता हूँ, बैक्टीरियो, बैक्टीरियो का मतलब होता है बैक्टीरिया और फेज का मतलब होता है टू ईट। इसका मतलब वो तमाम तर वायरस जो कि किसको खाते हो? एक्सीलेंट, जो बैक्टीरिया पर अटैक करते हो उन्हें हम लोग बैक्टीरियोफेज वायरस कहते हैं। अब छोटा सा स्ट्रक्चर मैंने यहाँ पर बैक्टीरियोफेज का बनाया है। जैसे बैक्टीरियोफेज का जो ऊपर वाला हिस्सा है उसे हम लोग हेड कहते हैं और हेड पर आप देखिए बाहर की कवरिंग लगी हुई है, कैप्सिड है, आउटर पार्ट किया ना हमने कोट वाला, कैप्सिड का बना हुआ है। और एक कैप्सिड अभी मैंने आपको बताया किससे बना हुआ है, स्पेशल प्रोटीन्स मतलब कैप्सोमर से। अंदर वाली साइड्स इनर को, इनर पार्ट को हम लोग कोर कहते हैं और इनर पार्ट पर क्या होगा, जीनोम। एक वक्त में या तो डीएनए होगा या फिर आरएनए होगा। और इसी तरह से इसके पास हमारे पास, अ, जो है वो ये हेलिकल फॉर्म के अंदर टेल फाइबर, हेलिकल फॉर्म के अंदर हेलिकल टेल कहलाती है और ये वाली जो आपको टेल नजर आ रही है इसे हम लोग सिंपली कहते हैं टेल फाइबर। और ये किस लिए काम आती है, किसी भी होस्ट पर अटैक करने के लिए ये टेल फाइबर या हेलिकल टेल जो है वो वायरस इसको हेल्प आउट करती है। जैसे अगर ये बैक्टीरियोफेज वायरस है तो ये किस पर अटैक करेगा, वेरी गुड, ये बैक्टीरिया पर ही अटैक करेगा। इस तरह की एजुकेशन और इस तरह के MCAT के सिलेबस को सीखने और लर्न करने के लिए आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। जस्ट बिलीव मी, आपका हार्ड वर्क कभी भी पेज ऑफ नहीं हो सकता।
आप यू के you may come as soon as possible और आप आएँ और अपनी स्टडी को कंटिन्यू रखें हमारे साथ। MCAT के सिलेबस और ECAT के सिलेबस को अच्छी से अच्छी प्रिपरेशन हम आपके साथ मिलकर आपको करवाएंगे। Thank you so much.